हेलो एवरीवन, मैं shreyas badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम ancient history of India series से लेक्चर नंबर 18 में buddhism से Buddhist Council ये टॉपिक कवर करने वाले हैं। जैसे कि हम, आ, प्री-, हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में Bodhisattva ये कवर कर चुके हैं, उसके अलावा हम Sects of Buddhism कवर कर चुके हैं, हम डॉक्ट्रिन एंड फीचर स्टडी कर चुके हैं और हम, अ, Life of Buddha जो है ये भी कवर कर चुके हैं। तो ये जो लेक्चर होगा ये सेकंड लास्ट लेक्चर होगा buddhism का, तो इसके बाद एक और लेक्चर आएगा buddhism का लास्ट लेक्चर। Buddhism पे मैं इसीलिए इतना डिटेल में आपको पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इस पे क्वेश्चन आना पक्का है, इस पे क्वेश्चन आते ही है। सो इस पे क्वेश्चन आने के चांस ज़्यादा है और इस पे क्वेश्चन आएंगे, तो इसीलिए हम यहाँ पे काउंसिल्स जो है ये भी स्टडी करेंगे। हम कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ेंगे buddhism से। इस तरह हमारा काउंसिल की स्टडी रहेगी और अगले इसमें हम लिटरेचर भी स्टडी करेंगे buddhism के। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Buddhist, Buddhist Council. इस पे मैच the pair से लेके वन लाइनर से लेके हर तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। You only lose what you cling to. If you have any doubt you can ask me on Instagram. This is my Instagram ID, Facebook page, this is my Telegram channel and this is my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। सो, अब हम सबसे पहले काउंसिल्स को स्टडी करेंगे, Buddhist Council. यहाँ पे आपको दिख रहा है कि इस तरह से परिषद हुआ करती थी, इस तरह से काउंसिल हुआ करते थे। तो काउंसिल क्या है ये अभी हमको पता च-, चल, चलेगा आगे, और कहाँ कहाँ हुए क्या नहीं हुआ ये सब पता चलेगा। सो, मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि जो Buddhist Councils है उसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन ये है कि ये काउंसिल जो है ये अलग-अलग जगह पे लिए जाते थे under the patronage of various rulers, है ना। तो अलग-अलग जो भी रूलर्स हुआ करते थे buddhism के टाइम पे, या फिर buddhism जो भी रूलर्स फॉलो करते थे या जो रूलर्स सपोर्ट करते थे, वो यहाँ पे काउंसिल्स उनके, उनके पैट्रनेज में यानी उनके सपोर्ट से लिए जाते थे अलग-अलग रूलर्स के। उसके साथ साथ इसके चेयरमैन अलग-अलग मॉन्क्स हुआ करते थे, तो इसके चेयरमैन भी हुआ करते थे जो कि मॉन्क्स हुआ करते थे, जिनको हम भिक्खूस कहते हैं। आपको एक चीज़ मैं ये बता दूं कि जो काउंसिल से एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कोई भी एग्जाम हो चाहे वो कॉम्पिटिटिव में या फिर स्कूल की या कोई भी एग्जाम्स हो, उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपको मैच the pair या फिर वन लाइनर क्वेश्चन इस पर ज़्यादातर पूछे जा सकते हैं या फिर नॉर्मली क्वेश्चंस भी बन सकते हैं इस पर। सो आप इस-, इसको अच्छे से स्टडी करेंगे, करेंगे। मैं इसको बहुत सिंपल वे में आपके सामने रखने वाला हूँ। सो उसके साथ साथ एक एजेंडा फिक्स किया जाता था, हर काउंसिल का एक एजेंडा होता था, तो वो क्यों लिया जाएगा उसके लिए भी कुछ उसके रीजंस हुआ करते थे, कुछ एजेंडा हुआ करता था। और मेन एजेंडा यही था कि कंजर्व करना है हमको buddhism की जो भी पवित्रता है, जो सैंक्टिटी है buddhism की, उसे हमें, उम, अ, कंजर्व करके रखना है। उसके साथ साथ रिलीजन को स्प्रेड भी करना है। इतना अच्छा रिलीजन है तो अगर पीसफुल है और पूरा शांति ला सकता है तो ऐसे रिलीजन को स्प्रेड करना भी बहुत अच्छी बात थी। सो इस तरह से ये काउंसिल्स का एक, अ, एजेंडा हुआ करता था। अगर टोटल देखा गया तो 6 काउंसिल्स हुए हैं और 6 काउंसिल्स अब तक buddhism में हुए हैं। उसमें एंशिएंट इंडिया जो है उसमें हम 4 काउंसिल स्टडी करते हैं, बट मैं आपको यहाँ पे पूरे 6 काउंसिल्स के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। हालांकि ये पूरे एंशिएंट की नहीं है, बट हम काउंसिल्स पढ़ रहे हैं तो मैं आपको ओवरऑल दूंगा, कुछ इनकम्प्लीट नहीं छोड़ूंगा।
सो, सबसे पहले हम जो इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं वो है फर्स्ट Buddhist Council के बारे में। सो, जो फर्स्ट Buddhist Council है 483 बीसी में हुआ था। तो ये जो ईयर्स है इस पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आने के चांसेस नहीं है, यानी क्वेश्चन आएंगे ही नहीं ईयर्स पे, क्योंकि ये जो ईयर्स है ये स्टार्टिंग के जो काउंसिल्स है उनके ईयर्स फिक्स नहीं है, अलग अलग दिए हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा इसके सोर्सेस नहीं मिले हमको ईयर्स के। तो हमने अलग अलग सोर्स से जो भी सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेड डेट है वो 483 बीसी हमको दिखती है, इसलिए मैंने यहाँ पे 483 बीसी लिखा हुआ है। तो फर्स्ट Buddhist Council जो हुआ था वो 483 बीसी में हुआ था। हम यहाँ क्या क्या पढ़ेंगे? हम यहाँ पढ़ेंगे प्लेस, पेट्रन, चेयरमैन, एजेंडा और रिजल्ट। इतनी चीज़ें हमको काउंसिल्स के पढ़नी है, पहले चार काउंसिल्स के। आखिरी के जो दो काउंसिल्स है that is fifth and six council, उसमें हमको place, patron, chairman and agenda, ये इतनी चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत है। सो, इस तरह से यहाँ पे होगा। तो प्लेस सबसे पहले अगर देखा जाए तो सप्तपन्नी केव्स करके जो है राजगृह में, राजगृह करके जो जगह है वहाँ पे एक सप्तपन्नी केव्स है। तो सप्तपन्नी केव्स में हुआ था यहाँ पे फर्स्ट Buddhist Council. उसके बाद पेट्रन कौन थे, तो इस वक्त कौन रूलर थे जिनके सपोर्ट से ये काउंसिल लिया गया था, तो इसके पेट्रन थे अजात शत्रु। अजात शत्रु जो थे ये किंग हरण्यक डायनेस्टी के हुआ करते थे। आगे हम इन सब डायनेस्टीज भी पढ़ेंगे तो आपको अभी आ, मैं बता देता हूँ, हरण्यक डायनेस्टी के थे अजात शत्रु, उनके ही अंडर ये जो काउंसिल है फर्स्ट काउंसिल है लिया गया था। इसके चेयरमैन थे मोंक महाकश्यप। महाकश्यप करके जो मोंक हुआ करते थे वो इसके चेयरमैन हो जाते हैं इस काउंसिल के। उसके साथ साथ एजेंडा ये था टू प्रिजर्व द टीचिंग्स, है ना। तो सुत्त, सुत्त जो है वो टीचिंग्स होती है Buddhism की, वो प्रिजर्व करना, उसके साथ साथ बुद्ध ने हमें जो भी सिखाया है वो चीज़ों को प्रिजर्व करना और मोनेस्टिक डिसिप्लिन एंड गाइडलाइंस देना मॉन्क्स को कि मॉन्क अगर आपको बनना है तो क्या आपको रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे, क्या डिसिप्लिन आपको फॉलो करना होगा, वो विनय में दिया हुआ है। सो सुत्त और विनय ये दोनों जो चीज़ें हैं इसको प्रिजर्व करना और ये सब चीज़ें जो है इसको एक तरह से स्प्रेड करते चलना, ये यहाँ पे एजेंडा था फर्स्ट Buddhist Council का। ये जब गौतम बुद्ध की डेथ हो जाती है उसके बाद ये काउंसिल लिया जाता है ना। तो काउंसिल, क्योंकि गौतम बुद्ध जब तक थे तब तक तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं था Buddhism किस तरह से चलेगा, बट यहाँ पे जब बुद्ध की डेथ हो जाती है तो उसके बाद ये काउंसिल लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था, तो ये फर्स्ट Buddhist Council बनता है। इसका रिजल्ट ये था कि सुत्तस और विनयाज जो है ये were recited by monks Ananda and Upali. So Anand जो थे उन्होंने सुत्त जो है ये बताया था क्या होता है, पढ़ के बताया था सुत्त, सुत्त और जो विनय बताया था ये उपाली ने बताया था। तो ये दोनों मॉन्क थे, ये मॉन्क्स ने यहाँ पे ये दोनों चीज़ें बताई थी। तो सुत्त क्या होता है और विनय क्या होता है ये आइडिया अभी आपको तो आ ही चुकी है। तो ये महत्व रहता है फर्स्ट Buddhist Council का। उसके बाद हम सेकेंड Buddhist Council की तरफ बढ़ते हैं। सेकेंड Buddhist Council की जो मोस्ट एक्सेप्टेड डेट है वो है 483 बीसी। ये लिया गया था वैशाली नाम की जो जगह है वहां पे। इस वक्त रूलर या पेट्रन हुआ करते थे काल अशोक। काल अशोक जो थे ये शिशुनाग डायनेस्टी के थे। चेयरमैन थे सबकमी। तो सबकमी जो है ये एक मॉन्क थे जो इस सेकेंड Buddhist Council के चेयरमैन बनते हैं in the year two three eighty three BC. उसके साथ साथ इस काउंसिल का एजेंडा था कि जो भी डिसएग्रीमेंट चल रहे डिफरेंट सब डिविजन्स में, आपको यहाँ पे ये बता दूं कि जो buddhism था इसमें अलग अलग विचारधारा वाली स्कूल्स बन चुकी थी इस टाइम तक। तो ये जो स्कूल्स थी अलग अलग विचारधारा वाली, इनके बीच में जो भी डिस्प्यूट चल रहा है या जो भी डिसएग्रीमेंट चल रहा है, जो भी इनके बीच में प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, वो सबको सॉल्व करना, वो सबको सेटल करना और buddhism जो है उसको एक तरह से यूनाइट करके रखना, तो ये सब चीज़ें यहाँ पे थी। तो सेकंड Buddhist Council इसी के लिए लिया गया था और इसका रिजल्ट ये था कि यहाँ पे स्कीज़म हुआ था। स्कीज़म का मीनिंग होता है स्प्लिट। यहाँ पे buddhism जो है वो दो स्कूल्स में स्प्लिट स्प्लिट हो गया था क्योंकि लोगों की विचारधारा अलग अलग थी और लोग अलग अलग तरह से इसको फॉलो करना चाहते थे, तो दो इसमें स्प्लिट कर दिया गया था और दो इसमें जो स्प्लिट किया था वो दो सब डिवीजन जो बने उसमें से एक था स्थविरवदीन, ओके, तो स्थविरवदीन्स और दूसरे जो थे वो थे महासंघिका। तो महासंघिका और स्थविर स्थविरवदीन्स, तो ये दोनों लोग थे, ये दोनों स्कूल्स थे, अलग अलग विचार वाले लोग एक ऐसे ग्रुप्स बन जाते हैं और ये ग्रुप्स में buddhism का डिवीजन हो जाता है। ये रिजल्ट निकला फर्स्ट सेकंड Buddhist Council का। उसके बाद हम थर्ड Buddhist Council को स्टडी करते हैं। थर्ड Buddhist Council जो था ये 250 बीसी में हुआ था, तो 250 बीसी में ये लिया गया था थर्ड Buddhist Council. इसकी प्लेस थी पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र जो है वो मगध किंगडम में आता था और इस वक्त पेट्रन या फिर इस वक्त जो रूलर थे जिन्होंने इसको सपोर्ट किया था वो थे अशोक। उसके साथ साथ अशोक आपको पता है मौर्यन डायनेस्टी के अशोका। उसके साथ साथ चेयरमैन जो थे ये मोगलीपुत्र तिस्सा ये कहा जाता है। तो तिस्सा जो थे ये इसके चेयरमैन बनते हैं थर्ड Buddhist Council के। और इसका एजेंडा जो था वो ये था कि जो डिफरेंट स्कूल्स बन चुकी है buddhism की उसको एक तरह से स्टडी करना कि किस तरह से काम चल रहे हैं और अगर कुछ गलत वो वे में जा रहे हैं तो उनको प्यूरिफाई करना। सो ये इसका एजेंडा बनता है। इसका रिजल्ट ये है कि इस वक्त अभिधम्म पिटका ये बनाया गया था, अभिधम्म पिटका ये लिखाया गया था। जैसे कि हमने पहले देखा यहाँ पे सुत्त पिटका और विनय पिटका ये पहले ही काउंसिल में लिखे गए थे, तो यहाँ पे अभिधम्म पिटका ये यहाँ पे बताया गया था। सो ये जो होता है ये क्या है, ये आगे हम लिटरेचर में पढ़ने वाले हैं। तो मैं आपको ये बता दूं कि अभिधम्म पिटका जो है ऐसे त्रिपिटक जो कहा जाते हैं, तो इसमें से एक होता है सुत्त पिटक, एक होता है विनय पिटक और एक होता है अभिधम्म पिटक। तो ये तीन अब तक बन चुके थे थर्ड काउंसिल तक। और जो अशोक थे, अशोक ने यहाँ पे कुछ ग्रुप्स भेजे थे अलग अलग कंट्रीज में ताकि buddhism का स्प्रेड हो सके ये काउंसिल के बाद। तो buddhism के स्प्रेड के लिए इस वक्त अशोक ने अलग अलग कंट्रीज में यहाँ कुछ उन्होंने मिशंस भेजे थे, कुछ ग्रुप्स भेजे थे जो buddhism का प्रचार कर रहे थे और काफ़ी इस वक्त स्प्रेड हुआ था इस काउंसिल के बाद buddhism का। सो ये बनता है थर्ड काउंसिल जो इसकी एक्सेप्टेड डेट है, मोस्ट एक्सेप्टेड डेट है 250 बीसी। उसके बाद हम अगला यहाँ पे स्टडी करते हैं और अगला यहाँ पे स्टडी जो हम करने वाले हैं वो है फोर्थ Buddhist Council. इसकी एक्सेप्टेड डेट 72 एडी मानी जाती है, हालांकि कहीं कहीं पे 78 एडी भी लिखी हुई है और कहीं कहीं पे 98 एडी भी लिखी गई है। तो ये डेट बहुत ज़्यादा फिक्स नहीं है, तो इसके ऊपर सवाल आने के कोई चांस है नहीं। बट फिर भी आ, आपको जो मैंने बहुत ज़्यादा डेट्स पे जो रिसर्च की उसमें मुझे 72 एडी जो है ये ठीक डेट लगी। तो इसमें भी अगर हम प्लेस देखते हैं तो ये कश्मीर में लिया गया था, फोर्थ Buddhist Council. और इस वक्त जो पेट्रन थे, इस वक्त जो रूलर थे वो थे कनिष्का। कनिष्का करके जो एम्परर थे वो यहाँ पे बनते हैं रूलर पेट्रन। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं, और इसके जो चेयरमैन बनते हैं, चेयरमैन होते हैं वो है वासुमित्र और अश्वघोष। तो अश्वघोष और वासुमित्र जो मॉन्क थे ये इसके चेयरमैन होते हैं फोर्थ Buddhist Council के। इसका एजेंडा था कि the reconciliation of various conflicts between different school of thought. So reconciliation यानी हम कह सकते हैं कि फ्रेंडली रिलेशन बनाना, जो भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे उन सबको सॉल्व करना और ये जो अलग अलग स्कूल्स बनी इनके बीच में एक फ्रेंडली रिलेशन जो है वो फॉर्म करना। इसका रिजल्ट ये आया कि Buddhism में डिवीजन हो गए थे। तो इस वक्त ये समझता है कि भाई साहब Buddhism के दो सेक्ट बनाना ज़रूरी है, क्योंकि जो लोग हैं उनमें बहुत ज़्यादा अलग अलग यहाँ पे थॉट्स दिख रहे हैं। तो यहाँ पे दो अलग अलग यहाँ बन चुके थे सेक्ट Buddhism में, डिवीजन हो चुका था, एक था हीनयान और एक था महायान, ये दो सेक्ट बनते हैं। तो ये कौन से इसमें बने, तो फोर्थ Buddhist Council में ये याद रखेगा, ये दोनों सेक्ट को हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं। उसके बाद हम अगला काउंसिल स्टडी कर लेते हैं। हमारा अगला काउंसिल जो है वो फिफ्थ काउंसिल है, जो कि एंशिएंट में कवर नहीं किया जाता है और एंशिएंट में कवर किए जाते हैं वो चार ही काउंसिल है। ये मैं आपको एक्स्ट्रा के काउंसिल्स बता रहा हूँ ताकि आगे पीछे कभी भी आपको प्रॉब्लम ना आ जाए। तो फिफ्थ जो Buddhist Council है वो 1871 में लिया गया था। प्लेस थी मंडाले करके। मंडाले करके जो जगह है ये म्यांमार में है, पहले इसको बर्मा कहा जाता था उस वक्त। उसके साथ साथ इसके पेट्रन जो थे, पेट्रन यानी इस वक्त के जो रूलर थे वो थे किंग मिंडोन। तो मिंडोन करके जो किंग थे ये ये किंगडम ऑफ बर्मा के किंग हुआ करते थे। इन्हीं के टाइम पीरियड में ये काउंसिल लिया गया था, फिफ्थ Buddhist Council. और इसके जो चेयरमैन थे वो थे जगराभिवामशा, जगराभिवामशा, नरिंद अभिधज और उसके साथ साथ सुमन गलासमी। तो ये चार जो, ये जो तीन मॉन्क थे ये इसके चेयरमैन थे। और एजेंडा यही था कि to recite all Buddhist learning and scrutinise them in minuscule details, है ना, scrutinise them in minuscule details. तो मिनिस्क्यूल यानी एकदम छोटे इसमें उसको बनाना, उसको स्क्रूटिनाइज करना, स्टडी करना और छोटे छोटे इसमें बनाना ताकि कोई भी इजीली उसको समझ पाए। तो यही चीज़ है। तो बहुत ज़्यादा बड़ा रहेगा तो लोगों को समझने को या पढ़ने को भी टाइम लगता है, सो ये नहीं हो पाया, हो, हो सकता है, इसीलिए इसको छोटे कम डिटेल में आपको ये स्टडी करना पड़ेगा। उसके साथ साथ आपको ये बता दूं कि ये जो काउंसिल था इसको बहुत ज़्यादा कोई रिकॉग्निशन नहीं मिल पाया। रिकॉग्निशन इसलिए नहीं मिल पाया म्यांमार के बाद, म्यांमार में तो इसको मिल गया क्योंकि जितने भी यहाँ चेयरमैन आपको दिख रहे हैं, ये तीनों के तीन जो यहाँ मॉन्क्स थे, ये तीनों मॉन्क्स अगर हम देखेंगे तो किसी और देश के थे ही नहीं, सिर्फ बर्मा के ही थे। तो बाकी लोगों ने यहाँ पे सो बर्मा के अलावा और भी कोई रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं थे जिन्होंने इसे अटेंड किया था, इसलिए ये इसको बहुत ज़्यादा कोई रिकॉग्निशन नहीं मिल पाया फिफ्थ Buddhist Council जो कि हुआ था 1871 में। उसके बाद सबसे आखिरी जो काउंसिल हुआ है रिसेंटली, यानी सबसे अब तक, वो है sixth Buddhist Council जो कि हुआ था 1954 में। इसकी प्लेस जो थी ये थी कबा ए करके, जो कि यंगोन में, यंगोन यानी रंगून, रंगून म्यांमार, अब पहले ये बर्मा था अभी म्यांमार है, सो यंगोन में है। उसके साथ साथ इसके जो पेट्रन थे इस वक्त जो प्राइम रूलर हुआ करते थे वो prime minister N U N U करके नू, तो यू नू करके जो थे ये रिपब्लिक ऑफ म्यांमार के प्राइम मिनिस्टर होते हैं और ये इसके पेट्रन बनते। इस वक्त जो चेयरमैन थे वो थे महासी शयादाव और उसके साथ साथ भदंत विचित्र सर सरभिवांशा। सो ये थे यहाँ पे sixth buddhist council के चेयरमैन और एजेंडा यही था कि to uphold and preserve the authentic Dhamma and Vinaya of Buddhism. Okay, Vinaya पिता का और जो धम्म है, तो ये धम्म यानी वही है कि जो भी लॉज है, रिलीजन है, ये सबको अच्छे से, ये जितने भी टीचिंग्स है, ये सबको अच्छे से प्रिजर्व करना और ये सब के तरफ ज़्यादा ध्यान देना, इसीलिए sixth buddhist council लिया गया था इस ये सब कैसे किया जाए ये सोचने के लिए। उसके साथ साथ महापसन्ना गुहा करके है, केव है एक जो म्यांमार में बनाई गई थी, जो कि फर्स्ट buddhist council जिस केव में लिया था, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ वो केव का नाम, उसी केव की तरह ये बनाने की यहाँ कोशिश की गई और इसको बनाया गया। इस तरह की ये केव है जिसका नाम है महापसन्ना गुहा केव इन म्यांमार, तो ये एक है केव। सो ये महत्व रहा sixth buddhist council का। इस तरह से अगर हम देखते हैं तो छह buddhist council यहाँ पे हुए और सबका क्या क्या यहाँ पे महत्व है, क्या क्या स्पेशलिटी है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो क्वेश्चन आएंगे तो इसी में से आएंगे, तो आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। तो ये रहा हमारा लेक्चर जो कि था buddhist council पे। सो अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो उन्हें लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो आप फॉलो और लाइक कर सकते हैं मेरे पेजेस को फेसबुक पे, shreyas badiye, shreyas badiye इंटरप्रिटेशन है मेरे पेजेस है। आप इंस्टाग्राम पे मेरे साथ कनेक्टेड रहना चाहते हैं या फिर आप मेरे बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे shreyas badiye the peace lover पे फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम पे। Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com मेरा ईमेल आईडी है। तो इसी तरह हम मिलते रहेंगे और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम में पूछ सकते हैं। अब हम अगले लेक्चर में मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और आपका दिन शुभ हो।